केरल एक बार फिर कुदरत का गुस्सा झेल रहा है। जहां उत्तरी हिस्से में बाढ़ का पानी उतर रहा है तो मध्य केरल में भीषण बारिश हो रही है। इस आपदा के बीच राहुल गांधी ने केरल के किसानों की मदद के लिए आरबीआई से गुहार लगाई है। राहुल गांधी ने आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास को चिट्ठी लिखकर आरबीआई से अपील की है कि किसानों की कर्ज की अदायगी की मियाद अगले साल तक बढ़ा दी जाए। इस चिट्ठी में राहुल गांधी ने लिखा है कि एक साल पहले केरल में सदी की सबसे भयानक बाढ़ आई थी। रिजर्व बैंक से अनुरोध है कि कर्ज अदायगी में किसानों को राहत दी जाए। किसानों के लिए कर्ज की अदायगी की मियाद दिसंबर 2019 तक बढ़ा दी जाए। राहुल ने लिखा है कि केरल में बाढ़ के चलते किसानों की फसल का बहुत नुकसान हुआ है। किसानों की फसल नष्ट हो गई है। केरल में किसानों द्वारा आत्महत्या करने के मामले में अचानक बढ़ोतरी हुई है। राज्य सरकारों और विपक्ष की मांग के बावजूद राज्य स्तरीय बैंक कमेटियां कर्ज अदायगी पर अड़ी हुई हैं। इससे पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी अपने संसदीय क्षेत्र केरल के वायनाड दौरे पर गए थे। राहुल गांधी ने अपने संसदीय क्षेत्र में बाढ़ से प्रभावित लोगों को सभी प्रकार की मदद मुहैया कराने का आश्वासन दिया था। केरल में एक बार फिर बारिश और बाढ़ के डबल अटैक ने आम जनजीवन को बुरी तरह से ठप कर दिया है। राज्य में 8 अगस्त से अब तक 88 लोगों की जानें चली गई हैं। 40 लोग अब भी लापता हैं। पूरे राज्य में 1332 राहत शिविरों में 2,52,000 से ज्यादा लोगों ने शरण ली है। कोल्लम, पत्तनमतिट्टा, कोट्टम, पलक्कड़, त्रिशूर और मल्लापुरम में हालात खराब हैं। इस बीच केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने वायनाड और मल्लापुरम में राहत सामग्री के एक ट्रक को रवाना किया है। Bureau report, Swaraj express.